Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, आज की वीडियो में हम 3rd Grade exam के लिए अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स के कौन-कौन से चैप्टर NCERT की बुक से पढ़ेंगे। तो जो बच्चे नोट्स बनाते हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी होता है ये जानना। बुक्स जो है वो आप मार्केट से ख़रीद के लाएं, गूगल से सर्च करके आप अपने पास रखें, कैसे भी आप करें, ठीक है। तो ये चीज़ मैं आपको बार-बार बताती रहती हूँ कि जो भी आप तैयारी करते हैं तो वो स्कूल में जो बुक चल रही हैं उन्हीं से आप करें। तो आपको पता है वर्तमान में NCERT की बुक चल रही है, rbse की आपने जो है तैयार की थी पहले, तो वहाँ से भी आपको बहुत अधिक बेनिफिट जो है यहाँ पर मिलेगा। भूगोल में सबसे ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा rbse की बुक का। तो NCERT Economics में हम बात करेंगे अर्थशास्त्र के कौन-कौन से चैप्टर जो है वो आप पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जानिए क्लास नाइन्थ में चैप्टर थ्री है निर्धनता एक चुनौती, चैप्टर फोर है भारत में खाद्य सुरक्षा। उसके बाद है क्लास टेंथ और बुक का नाम है आर्थिक विकास की समझ। बहुत ही ध्यान से मैंने जो है वो सर्च करके और फिर आप लोगों को बता रही हूँ। तो क्लास टेंथ का चैप्टर है राष्ट्रीय विकास चैप्टर वन, चैप्टर टू है भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक, चैप्टर थ्री है मुद्रा एवं साख, चैप्टर फोर है वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था। यहाँ आपको डब्ल्यू टी ओ का जो आपका चैप्टर है Syllabus में विश्व व्यापार संगठन, ये आपको यहाँ मिलेगा। चैप्टर फाइव है उपभोक्ता के अधिकार। नेक्स्ट है क्लास इलेवेंथ, बुक का नाम है भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास। बुक मैंने आपको इसलिए लिख दी है क्योंकि अभी जो नया Syllabus जब आया था क्लास इलेवेंथ का तो बुक जो है वो चेंज हुई थी, ठीक है, इसलिए बुक का नाम जो है वो पढ़कर वहाँ से ही आप चैप्टर देखें। भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास चैप्टर वन है कृषि क्षेत्र, औद्योगिक क्षेत्र, तो यहाँ आपको प्राथमिक और द्वितीयक व्यवसाय जो है वो आपको इस चैप्टर में मिल जाएगा। चैप्टर टू है भारतीय अर्थव्यवस्था, थ्री है उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण, ये बिल्कुल आपके Syllabus में ऐसे ही दिया हुआ है। चैप्टर फोर में आपके केवल जो है निर्धनता है, तो आप निर्धनता ही पढ़ें, निर्धनता टॉपिक जो है वही पढ़ें और इसी में से नोट्स तैयार करेंगे। नेक्स्ट देखिए क्लास ट्वेल्थ है, जो कि देखिए दो हैं आपकी बुक क्लास ट्वेल्थ में, एक है माइक्रो इकोनॉमिक्स और एक है मैक्रो। तो आपको मैक्रो पढ़नी है, तो जिस मैक्रो को हिंदी में कहते हैं समष्टि, समष्टि अर्थशास्त्र एक परिचय, ये बुक का नाम है, ठीक है। तो ट्वेल्थ में चैप्टर टू है राष्ट्रीय आय, चैप्टर थ्री है मुद्रा एवं बैंकिंग, चैप्टर फोर है आय निर्धारण। तो ये तीन चैप्टर आपके ट्वेल्थ क्लास में आपको मिल जाएंगे। Syllabus आपका कंप्लीट हो जाएगा इससे। एक चैप्टर आपका बचता है जो कि आपको कहाँ मिलेगा, क्लास ट्वेल्थ की जो भूगोल की बुक है जिसमें चैप्टर है फोर मानव विकास। तो आपके Syllabus में मानव विकास दिया हुआ है, तो वो आपको भूगोल के, अ, जो बुक है NCERT की क्लास ट्वेल्थ की, वहाँ आपको मिल जाएगा चैप्टर फोर। तो ये मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से बता दिए, यहाँ से आप जो है वो तैयार करें अपने नोट्स, ठीक है। क्योंकि कई बच्चे जो हैं वो केवल अपने खुद के नोट्स तैयार करके और तभी जो है वो पढ़ाई करते हैं, उनको पढ़ाई जो है वहाँ से जो है करना बहुत आसान लगता है।
तो जैसे भी आप करना चाहें कर सकते हैं। और जो बच्चे जो हैं इन बुक्स को बिल्कुल नहीं पढ़ पा रहे हैं या फिर उनको टाइम नहीं मिल पाता है तो उसके लिए आप जो है वो कोर्स का वेट करें। कोर्स देखिए थोड़ा सा टाइम लगेगा, आपको पता है Syllabus बिल्कुल अभी हाल में ही आया है और नई चीज़ें जो है वो आपको Syllabus में देखने को मिली हैं, तो उसमें टाइम थोड़ा सा लगता ही, अच्छा कंटेंट तैयार करने में टाइम लगता ही है। यदि आप वेट कर सकते हैं तो वेट करिए, ठीक है। और बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार किया जाएगा कोर्स, और आप ये भी मानिएगा बहुत ही कम जो है उसका प्राइस रखा जाएगा ताकि सभी बच्चे जो हैं वो उसको परचेज़ कर सकें। इसके अलावा जो बच्चे जो है नोट्स बना रहे हैं तो मैंने आपको चैप्टर बता दिए। तो दो तरीके होते हैं पढ़ाई करने के, या आप खुद बुक से जो है सर्च करके आप जो है नोट्स तैयार करें, या आप कोर्स जो है वो अवेलेबल होगा तब आप उसको ख़रीदें, या आप यूट्यूब चैनल पर जब चैप्टर पढ़ाए जाएंगे तो आप वहाँ से तैयार करें। जैसे ज्योग्राफी के NCERT के चैप्टर सर जो है वो पढ़ाना स्टार्ट कर दिए हैं, जो भी चैप्टर मैंने आपको यहाँ बताए हैं वहाँ से भी कर सकते हैं। तो जैसा भी आपको अच्छा लगता है वहाँ से आप तैयार करें, क्योंकि learn with dritiman में इस चीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखा जाता है कि बच्चे जो हैं उनकी सोच के आधार पर काम किया जाता है, क्योंकि कई जो बच्चे होते हैं कोर्स ख़रीदने में जो है सक्षम नहीं होते हैं, उनका भी ध्यान रखते हैं। और कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनके पास टाइम का अभाव होता है, तो उनके लिए भी ध्यान रखा जाता है कि कोर्स जो है उनको जल्दी से जल्दी अवेलेबल कराया जाए। अब देखिए आप खुद ही जानिए Syllabus अभी आया है तो अच्छा कंटेंट तैयार करने में थोड़ा सा टाइम लगता ही है। second grade की जिसने भी तैयारी की है कोर्स के माध्यम से उनको सभी को पता लग गया होगा, बुक पढ़ने की कोई ज़रूरत उनको नहीं पड़ी है किसी भी तरीके की, ना ही rbse की ना ही NCERT की, क्योंकि वहाँ मैंने हर तरीके से जो है ग्रेजुएशन तक की बुक का सहारा लेकर जो है कंटेंट तैयार किया है। इसी तरीके से यहाँ पर ट्वेल्थ तक की बुक का जो है वो ध्यान रखा जाएगा, और NCERT और इसके अलावा जो है rbse में से भी यदि बहुत अच्छे तरीके से तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो rbse और NCERT दोनों का ध्यान रखना है। एक बच्चा ये भी कह रहा था कि मैम आपने जो है rbse की करवाई थी जबकि NCERT में से जो है कंटेंट आया था reet में। अब आप खुद ही ध्यान लगाइए, जिन बच-, जो बच्चे केवल rbse और उसके साथ में rajasthan जीके की मुझे पता था पूरा का पूरा कंटेंट जो है वो आपके एग्जाम में पूछा जाने वाला है, ठीक है। तो बहुत अच्छे तरीके से बच्चों ने उसको भी तैयार किया और बच्चों के मार्क्स जो है वहाँ से भी अच्छे से आ रहे हैं, ठीक है। क्योंकि आप खुद ही जानिए ज्योग्राफी जो NCERT में है वही rbse में है, ठीक है। लेकिन नई बुक जो है वो चल रही है और अभी Syllabus में बिल्कुल भी नहीं मेंशन है कि आप NCERT पढ़ेंगे या rbse पढ़ेंगे, लेकिन हम बहुत अच्छे तरीके से ध्यान, ध्यान करके और हर चीज़ को जो है वो देख कर बहुत अच्छे तरीके से और फिर हम कंटेंट तैयार करेंगे, ठीक है। rbse की बुक आपने पढ़ ली है और मैक्सिमम, जो कंटेंट तैयार होगा वो NCERT में से ही होगा, ठीक है, ट्वेल्थ तक की बुक का ध्यान में रखकर। मान लीजिए कोई चैप्टर ऐसा होता है जिसमें कंटेंट जो है rbse में ज़्यादा है और NCERT में थोड़ा सा कम है, तो वहाँ पर NCERT और rbse दोनों के ही कंटेंट मिलाकर और फिर जो है वो तैयार किया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ जो है वो आप ध्यान में रखें। बिल्कुल आपके जिस तरीके से आज तक आप जो है इस चैनल से जुड़े हैं और आपको बहुत अच्छे तरीके से जो है तैयारी करवाई गई है, रेगुलर तैयारी करवाई गई है, test सीरीज़ जो है वह भी आपकी स्टार्ट की जाती है जब आपके एग्ज़ाम आता है तो बच्चों की तैयारी बहुत अच्छे से हो जाती है, जैसे स्कूल में बच्चों की करवाई जाती है, ठीक है। इस चीज़ का बिल्कुल भी आप ध्यान में ना रखें। तो जो भी बच्चे जो हैं तैयार कर रहे हैं बिल्कुल आराम से तैयार करिए। चैप्टर आपको बता दिए हैं, बुक जो है वो आप मार्केट से ले आइए। यदि आप बुक नहीं ले पा रहे हैं गूगल पर सर्च करिए, NCERT के सभी बुक आपको वहाँ पर अवेलेबल मिल होंगी, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.